अध्याय 21 विनाश की प्रेत नौका संकीर्ण। एक छोटे से मछली पकड़ने वाले शहर की कठिन तटरेखा से दूर, जहां समुद्र एक जंगली नृत्य में उबड़खाबड़ ब्लफ से मिला, वहां एक डरावने जहाज की एक किंवदंती थी जो पानी को डरा देती थी। यह भूत परिवहन, जिसे Phantom Boat of Destruction Inlet के रूप में जाना जाता है, को विनाश का अग्रदूत माना जाता था। सारा, स्वर्गीय की एक बहादुर परीक्षक, ने प्रेत नाव की कहानियां सुनी थी और इस समुद्री रहस्य के पीछे की वास्तविकता को उजागर करने के लिए आकर्षित हुई थी। मछली पकड़ने वाला शहर, अपने सहनशील मूर्स और नमक से घिरे घरों के साथ, वह जगह थी जहां समुद्र की कहानियां गहरी थी। पड़ोस की किंवदंतियों ने एक नाव पर चर्चा की जो अशांत शामों में दिखाई देती थी, जो कोहरे से ढकी होती थी और इसके साथ पूर्व सूचना की गुणवत्ता को व्यक्त करती थी। स्थानीय लोगों ने स्वीकार किया कि प्रेत नौका आसन्न तबाही का संकेत थी, कि इसकी भूतिया टीम खोए हुए आत्माओं से बनी थी जो एक दिल दहला देने वाले अंत में बह गए थे। कहा जाता था कि नाव तूफान से कुछ समय पहले दिखाई देती थी, इसकी डरावनी आकृति भूतिया भूतिया रोशनी से प्रबुद्ध थी। अपने लिए प्रेत नौका का निरीक्षण करने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं होने के कारण सारा शाम को विनाशकारी इनलेट के उबड़खाबड़ तटों से गुजरी। उसकी आंखें क्षितिज की जांच कर रही थी। उसने निवासियों की गड़गड़ाहट पर ध्यान दिया, जिन्होंने नाव के डरावने संगीत पर चर्चा की, एक उदास गीत जो रात बढ़ने के साथ प्रतिध्वनित होता गया। एक धुंधली शाम, जैसे ही लहरें पत्थरों में घुस गईं और शहर में हवा ने विलाप किया, सारा ने इसे देखा। एक भूतिया नाव, इसकी संरचना कोहरे से ढकी हुई थी, इसकी पाल खराब हो गई थी और अलौकिक थी। नाव वास्तविक तूफान से बाहर निकलती दिखाई दी और यह एक अलौकिक भव्यता के साथ घूमती रही। जैसे ही उसने डरावने पात्र को देखा, सारा भूत समूह को देख सकती थी, खोए हुए आत्माओं का एक समूह। उनकी आंखें निर्वहन की लालसा से भरी हुई थी। उन्होंने ऐसा आभास दिया कि वे प्रेत नौका से बंधी एक अनवरत यात्रा में फंस गए हैं। सहानुभूति की भावना से प्रेरित होकर सारा ने नाव के अप्रिय होने के पीछे की वास्तविकता को उजागर करने और खोए हुए आत्माओं को मृत्यु के बाद उनके अस्तित्व की दिशा का पता लगाने में सहायता करने की कोशिश की। उसने शहर के पुराने प्रकाशस्तंभ की ओर हिम्मत की, जहां उसे एक डायरी मिली जो एक पिछले प्रकाशस्तंभ प्रबंधक द्वारा छोड़ी गई थी। डायरी ने एक मलबे और एक कप्तान की कहानी का खुलासा किया जिसने अपनी टीम की सुरक्षा के बदले में स्वर्गीय के साथ समझौता किया था। नाव बदनाम हो गई थी।
जो हमेशा के लिए महासागरों में यात्रा करने के लिए नियत थी और कप्तान की आत्मा हमेशा उससे बंधी हुई थी। सारा समझ गई कि खोए हुए आत्माओं को मुक्त करने का तरीका नाव को बांधने वाली निंदा को तोड़ना है। प्रकाशस्तंभ के मार्गदर्शक की सहायता से उन्होंने असाधारण समझौते को समाप्त करने और प्रेत नौका को उसकी अनंत यात्रा से वितरित करने की प्रथा का नेतृत्व किया। जैसे जैसे प्रथा अपने चरम पर पहुंची, भूत परिवहन कांपने लगा और बाद में गायब होने लगा। इसकी भयानक टीम शाम तक वाष्पित हो गई। सदियों से शहर को परेशान करने वाली, उदास करने वाली धुन धीरे धीरे आंधी में बदल गई। तबाही कोव आम तौर पर भूत परिवहन से पीड़ित नहीं था और नाव की निंदा की किंवदंती एक निष्कर्ष पर पहुंच गई थी। खोए हुए आत्माओं को अंततः अपने चिरस्थायी विश्राम का पता लगाने की अनुमति दी गई।